नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। सो, एक बहुत ही मेजर, बल्कि मैं कहूंगा एक बहुत ही डिफाइनिंग डेवलपमेंट सामने आ रही है russia ukraine के युद्ध के बीच में से, जिसमें कि ये कहा जा रहा है Ukraine का बहुत ही अहम शहर जिसका नाम है Mariupol, इसको दोस्तों russia के द्वारा कैप्चर कर लिया गया है। आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे ये वाली खबर टाइम्स ऑफ इंडिया की है। ये खबर कल शाम को सामने आती है कि हजार से भी ज्यादा Ukraine सैनिकों ने Mariupol में अपने हथियार जो हैं वो डाल दिए हैं, उन्होंने यहाँ पे आत्मसमर्पण कर दिया है। Over thousand Ukraine troops surrender to Russia in Mariupol. Now बात करेंगे कि ये वाला जो पर्टिकुलर एरिया Mariupol का है ये russia के लिए इतना अहम क्यों माना जा रहा है, एंड ऑल्सो दोस्तों डिस्कस करूंगा कि इस पर्टिकुलर डिफाइनिंग डेवलपमेंट के बाद जो अगला कदम ये युद्ध लेने वाला है वो बेसिकली क्या होने वाला है। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं यहाँ पर दिए गए टेलीग्राम चैनल के माध्यम से। इसके अलावा आप लोग जुड़ सकते हैं using this particular handle on the Unacademy app as well. Also Unacademy आपके लिए आयोजित कर रहा है UPSC CSE mega combat. Please do not forget to enroll in this. कई सारे इनाम आपको मिलेंगे अगर आप लोग ANIUPSC कोड के साथ इसमें एनरोल करते हैं तो। राइट, सो आज से लगभग दो हफ्ते पहले की बात है, अप्रैल सेवन्थ को ये वाली न्यूज सामने आई थी जब russia ने ये अनाउंस किया था कि वो लोग अपना जो युद्ध का एरिया है उसको चेंज करने वाले हैं। जो Ukraine की राजधानी का एरिया था, यानी कि ये वाला जो एरिया था कीव का, यहां से इनके ट्रूप्स ने विड्रॉ करना शुरू कर दिया था। बल्कि कई सारे विशेषज्ञ ये कहने लग गए थे कि शायद ये वाला युद्ध जो है वो खत्म हो सकता है। लेकिन russia ने ये अनाउंस किया था कि हम लोग फिलहाल के लिए अपना जो ईस्टर्न ऑफेंसिव है उसको बढ़ाने वाले हैं। आप यहां पे देखिए जो ये वाला ईस्टर्न इलाका है, जो ये वाले इलाके आपको मालूम होगा लुहांस्क और डोनेट्स्क के इलाके, जिनको कि कलेक्टिवली डोनबास के रीजन्स भी कहा जाता है, तो ये तो पहले ही russia के रडार पे थे। लेकिन अब russia का जब इन्होंने कहा कि हम लोग ईस्टर्न फ्रंट को स्ट्रॉन्ग करने वाले हैं, तो इनका जो मेन फोकस था वो दोस्तों यहाँ पे इनका Mariupol के ऊपर हमें फोकस देखने को मिलने वाला था। और एग्जैक्टली जैसा यहाँ पे प्रेडिक्ट किया गया था बिल्कुल वही हुआ कि russia ने एकदम से Mariupol में आकर के अपने ऑफेंसिव को बढ़ाया। वहां पे बहुत सारे इन्होंने बॉम्ब ब्लास्ट किए, बहुत सारे इन्होंने जो है अपने सैनिकों को तैनात भी किया था। आप उसके बाद देखिए अप्रैल ग्यारह की ये न्यूज सामने आई, यानी कि आज से एग्जैक्टली वन वीक पहले ये वाली जो है खबर सामने आती, जिसमें इन्होंने कहा कि death for some, captivity for rest, Ukraine's last battle in Mariupol, यानी कि Ukraine के सैनिकों की ऑलमोस्ट जो है वो आखिरी यहां पे जंग चल रही थी। ये वाला स्टेटमेंट आप देखिए, today will probably be the last battle as the ammunition is running out. ये थर्टी सिक्स्थ मरीन ब्रिगेड है यूक्रेनियन आर्म्ड फोर्सेस का, और ये वाला स्टेटमेंट उन्होंने फेसबुक के माध्यम से दुनिया को बताया कि हमारे जो हथियार हैं, हमारे जो एम्यूनिशन है वो ऑलमोस्ट खत्म हो चुके हैं। बल्कि यहाँ पे जो Ukraine के मरीन्स हैं उन्होंने इस चीज को लेकर कंप्लेन भी किया कि हमें Ukraine की मिलिट्री लीडरशिप से किसी प्रकार की सपोर्ट नहीं मिल रही है। No one wants to communicate with us, any more because we have been written off. ये वाली खबर 11 अप्रैल की है और यहां पर आप देखिए कि ये वाला जो मैप है वो बड़ी क्लियरली दिखाता है कि russia की जो फोर्सेस थी, जो कि कुछ दिन पहले तक केवल यहां तक आपको देखने को मिल रही थी, वो धीरे धीरे एडवांस कर रही हैं। ये वाला जो आपका लेजेंड है, आप यहाँ पे देखिए रशियन फोर्सेस आर एडवांसेस, तो ये रशियन फोर्सेस जो है ये धीरे धीरे Mariupol की तरफ एडवांस कर रही थी और अब जो है इन्होंने Mariupol में हजार से भी ज्यादा सैनिकों का आत्मसमर्पण करवा दिया है जो कि Ukraine को बिलोंग करते हैं। आप यहाँ पे देखिए, Russia said on Wednesday that more than 1000 Ukrainian Marines among the last defenders holed up in the Azovstal industrial district. ये आप यहां पे देखिए, ये रहा अजोवस्टल का आयरन एंड स्टील वर्क्स और इसी पर्टिकुलर एरिया में हजार से भी ज्यादा सैनिकों ने यहां पर अपने हथियार डाल दिए हैं। नाउ हम बात करने वाले हैं कि what are the main reasons जिसके चलते जो russia है वो इतना ज्यादा इंटरेस्टेड है Mariupol को लेकर। सबसे पहले बात करूंगा इसकी स्ट्रेटेजिक लोकेशन को लेकर। नंबर वन अगर बात करें, ये Ukraine की सबसे बड़ी सिटी है जो कि सी ऑफ अजोव के कोस्ट में आपको देखने को मिलती है। एंड नंबर टू रीजन, जो कि बल्कि बहुत बड़ा रीजन है, ये Ukraine का मेन पोर्ट था जो कि वहां पे आने वाली इंडस्ट्रीज और एग्रीकल्चरल जो भी वहां पे होल्डिंग्स थी उनको सपोर्ट भी कर रहा था। आप इसको, इस मैप को अगर आप ध्यान से देखेंगे तो यहां पर आपको मालूम पड़ेगा कि ये है आपकी सी ऑफ एजोव और यहां से जो है Mariupol सबसे मेन पोर्ट था जिसके माध्यम से Ukraine अपना व्यापार अंतरराष्ट्रीय स्तर पर कर पा रहा था। तो ये दो बड़े कारण थे जिसकी वजह से russia इस पर्टिकुलर सिटी को यहां पर चोक करना चाहता था। एंड नंबर थ्री यहां पर यह भी था कि ये वही वाला इलाका है जहां पर आपको Ukraine के सबसे बड़े मेटल प्लांट्स देखने को मिलते हैं। सो russia ने काफी लंबे टाइम से कहा है कि वो लोग Ukraine की इकोनॉमी को चोक करना चाहते हैं and this particular city capture basically ensure करेगा कि Ukraine की इकोनॉमी को काफी बड़ा झटका यहां पे लग सकता है। इसके बाद जो सबसे बड़ा रीजन russia के लिए था वो था इसकी स्ट्रेटेजिक लोकेशन। नाउ आप सभी जानते हैं कि आज से आठ साल पहले की बात है, russia के द्वारा ये वाली टेरिटरी जिसको कि हम लोग क्रीमिया कहते हैं इसको कैप्चर करवा लिया गया था। उसके बाद आप लोग ये भी जानते हैं कि ये वाले जो एरियाज हैं जहां पर आप लोग ये वाला जो हमने कलर हम मार्क कर रहे हैं, ये वाले एरियाज में ऑलरेडी russia की जो फोर्सेस थी वो हमें देखने को मिल रही थी। नाउ प्रॉब्लम क्या थी कि russia ये चाह रहा था कि जो फोर्सेस हमारी यहां पे तैनात हैं, जो फोर्सेस हमारी यहां पे तैनात हैं, इनके बीच में एक लैंड ब्रिज स्थापित हो जाए। अभी तक क्या था कि ये वाली जो फोर्सेस और ये वाली जो फोर्सेस थी इनको अगर मिलना पड़ता था तो ये लोग को इसके माध्यम से यानी कि सी के माध्यम से जाना पड़ता था, लेकिन अगर ये लोग Mariupol को कैप्चर कर लेते हैं तो ये एक लैंड ब्रिज यहां पे स्थापित हो जाएगा, जिसके चलते russia ऑलमोस्ट ये कह सकता है कि हमने Ukraine के इस पूरे के पूरे इलाके को एक तरीके से कैप्चर कर लिया है। आप यहां पे देखिए, it would unite the Russian forces on two of the main axis of the invasion. और जो दो मेन एक्सिस हैं वो एक आपकी एक्सिस ये वाली है डोनबास वाली, और दूसरी एक्सिस ऑब्वियसली russia क्रीमिया से अपने फोर्सेस को यहां पे मोबिलाइज करवा ही रहा है। इसके बाद russia का एक और मुद्दा भी था जिसके चलते ये लोग Mariupol में काफी इंटरेस्टेड थे। वो मुद्दा था, यहाँ पे आपको मिलता है अजोव रेजिमेंट। जो दोस्तों अजोव रेजिमेंट है, ऐसा कहा जाता है कि ये एक फार राइट रेजिमेंट है जो कि बेसिकली russia के काफी खिलाफ था, और क्योंकि russia के बहुत खिलाफ था तो रशियन प्रेसिडेंट ने अपने ऊपर ये ले लिया था कि हमें अजोव रेजिमेंट को डिस्ट्रॉय करना है। Russia has portrayed portrayed destroying the group as one of its main war aims, जिसके चलते ये वाला कदम उनके द्वारा यहां पर लिया गया था। नाउ इस पूरी की पूरी डेवलपमेंट के चलते ऐसा भी कहा जा रहा है कि russia के द्वारा यहाँ पे बहुत सारे वॉर क्राइम्स को कंडक्ट किया गया है, कई सारी रिपोर्ट सामने आई हैं। ऐसा कहा जा रहा है कि कई सारे सिविलियंस को यहाँ पे russia के द्वारा मारा गया है। इवन कई सारी अंतर्राष्ट्रीय संस्थान, फॉर एग्जाम्पल हम रेड क्रॉस की बात करें, यूनाइटेड नेशंस की बात करें, उनका ये मानना है कि कई सारे जो इनोसेंट लोग हैं उनकी यहाँ मृत्यु हुई है। और ये अंदाजा लगाना भी बड़ा मुश्किल है कि एग्जैक्टली कितने लोग यहाँ बैठे थे, because Russia ने पूरी की पूरी सिटी को बाकी दुनिया से एक बार के लिए काट दिया भी है। नाउ इस चीज को लेकर ऑब्वियसली अभी तक कंफर्मेशन कोई सामने नहीं आई है, लेकिन ब्लूमबर्ग की यह खबर सामने आती है, Russia committed the war crimes in Ukraine. आप यहां पे देखिए, it called Russia's attack on the port city of Mariupol an extreme example. इसमें इन्होंने डायरेक्ट टारगेटिंग करी है सिविलियंस की, मेडिकल फैसिलिटीज पे अटैक करे हैं, रेप्स करे हैं, एग्जीक्यूशंस करे हैं, looting, forced deportation of civilians to Russia, ऐसी बातें सामने आई हैं। खैर, यहां पर जो ये वाला कैप्चर हुआ है ये कहा जा रहा है डिफाइनिंग डेवलपमेंट इसलिए बिकॉज इसके बाद जो युद्ध का पूरा का पूरा डायरेक्शन है वो इसी से डिफाइन होगा। वो कैसे, यहां पर आपके सामने है। अब इन्होंने क्या किया, कुछ देर पहले तक तो ये लोग कीव के ऊपर फोकस कर रहे थे, लेकिन कीव को इन्होंने यहाँ पे अपनी पिक्चर से हटा दिया है। तो अब इनका जो फोकस था वो यहाँ पर आ चुका था डोनेट्स्क के इलाकों में और साथ में आपका Mariupol के इलाकों में, ये इनके पास ऑलरेडी था। अब जब इन्होंने ये वाले एरियाज कैप्चर कर लिए हैं तो अब ये कहा जा रहा है कि अब जो ये वाला युद्ध है ये थोड़ा सा नॉर्थ की तरफ मूव करना शुरू करेगा, यहां से भी, यहां से भी, यहां से भी। And this is how Russia जो है Ukraine के बाकी इलाकों में इन्वेजन करने की तैयारी कर रहा है। सो, यहां पर आप देखेंगे रिसेंट डेज में एक नई खबर सामने आई है, Russian column has been moving into eastern Ukraine near the town of Izium to the north of Donbas. और इन्होंने ये भी कहा है कि बिकॉज Mariupol अब फॉल हो चुका है तो इसका मतलब कि दो डायरेक्शंस में Ukraine फोर्सेस को अब अटैक नहीं करना पड़ेगा। एंड इसीलिए ये कहा जा रहा है कि ये russia की सबसे बड़ी जीत है अभी तक के Ukraine के इस युद्ध में। और आगे जाकर के ये भी माना जा रहा है कि अगर ये इतनी बड़ी जीत हुई है तो आगे जाकर के नेगोशिएट करने में भी Ukraine के साथ काफी बड़ी इनको हेल्प देगा, बिकॉज ये Ukraine के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट पोर्ट सिटी था, उनका बहुत इंपॉर्टेंट इकोनॉमिक रीजन भी ये माना जाता था। नाउ देखते हैं क्या होता है, but this definitely is a very very defining and a path breaking development जो कि हमें russia और Ukraine के युद्ध के बीच देखने को मिली है। आप क्या सोचते हैं डेवलपमेंट के बारे में, डेफिनेटली बताइए कमेंट सेक्शन में। फिलहाल के लिए वीडियो में इतना ही। जाने से पहले बताना चाहूंगा, Unacademy के माध्यम से अपनी तैयारी को आप लोग शुरू कर सकते हैं और इसमें अगर आप लोग ANIUPSC कोड इस्तेमाल करते हैं तो कोई भी कोर्स आप खरीदते हैं प्लस भले आइकॉनिक, आपको इसमें दोस्तों सीधा टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा और ऑप्शनल पे भी आपको ये वाला डिस्काउंट अवेलेबल करवाया जाएगा। Unacademy पे आपको पेड क्लासेस देखने को मिलेंगी जिसमें कि आपको ये वाले बैचेस देखने को मिलेंगे और साथ ही में आपके लिए फ्री क्लासेस भी यहाँ पे कराई जाती हैं जिनको कि हम स्पेशल क्लास बोलते हैं, जो कि मेरे द्वारा भी आपको देखने को मिल जाएंगी। इसके अलावा आपको मेरे द्वारा ये वाले बैचेस देखने को मिलेंगे और अगर आप आइकॉनिक लेते हैं तो आपको ये वाले एक्स्ट्रा बेनिफिट्स भी देखने को मिल जाते हैं। ऑल्सो Unacademy की Test Series भी आप लोग ले सकते हैं यूजिंग द कोड ANIUPSC, जिसमें काफी सारे बच्चे ऑलरेडी एनरोल कर चुके हैं।
ऑल्सो pathfinder की current affairs की Test Series में आके हिस्सा लीजिए, जो कि हर सैटरडे के दिन शाम को पांच बजे होती है। टॉप रैंकर्स को ये वाले इनाम भी दिए जाएंगे। On that note I take your leave. Thank you so much for listening. Stay tuned and stay safe.